मैं एकदम एंटी मुस्लिम नहीं हूँ, मैं एकदम एंटी गुंडा हूँ। तो जो आदमी जिन्ना को अपना आदर्श मानेगा तो उसका तो यही हाल होगा जो ओवैसी कह रहे हैं। ये तो नहीं चल सकता कि पाकिस्तान में कोई गतिविधि हो, तालिबान में अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा हो, ढोल यहाँ बजाए, ये तो राष्ट्रवाद नहीं हो सकता साहब। देखिए, मैं आपको फिर कह रहा हूँ, अखिलेश यादव जी क्या कहते हैं क्या करते हैं उन्हें खुद आइडिया नहीं होता। अब चिलम की बात तो आप उन्हीं से पूछेंगे तो वही जवाब दे पाएंगे ना, उनका जवाब मैं कैसे दे दूंगा। मैं कह रहा हूँ, मैं कल्याण सिंह जी के साथ था, मैं सपा के साथ कभी नहीं था, मैं कल्याण सिंह जी के साथ था और कल्याण सिंह जी ने मुझे चुनाव लड़ाया था। और आपके ध्यान हो तो मुलायम सिंह यादव जी ने मंच से कह दिया था कि मैं संगीत सोम को नहीं जानता, ये तो कल्याण सिंह का आदमी है। उन्होंने मंच से माइक से कहा था।
तो भाई ये जो हमारी यात्रा है वो Meerut में जब पहुंची तो Meerut के एक विधायक से मिलना तो बहुत ज़रूरी हो जाता है। हम बात कर रहे हैं सरधना से विधायक बीजेपी के संगीत सोम की, जो आजकल खूब मेहनत कर रहे हैं फिर से, क्योंकि चुनाव है। तो संगीत सोम की क्या ये चुनावी तैयारी है, किस तरह से वो फिर से विरोधियों को परास्त करने की जुगत लगा रहे हैं, क्या कुछ उनके दावे हैं वो जाने। उसके पहले ज़रा एक नज, नज़र यहाँ डालिए। ये संगीत सोम जी की जिम है, देखिए कसरत खूब कर रहे हैं। मतलब संगीत सोम जी पहले ये जिम के बारे में बताइए, उसके बाद हम और चर्चा करेंगे।
नहीं देखिए, जिम के बारे में तो अगर आदमी फिट नहीं होगा तो कैसे मेहनत करेगा। मुझे लगता है कि अगर हम शारीरिक और मानसिक फिट नहीं है तो हम लोगों की सेवा जिस तरीके से करनी चाहिए उस तरीके से नहीं कर पाएंगे।
पंच बैक पे पंच जैसे मारते हैं, जितनी जोर से क्या विरोधियों को उतनी जोर से पंच फिर से पड़ने वाला है?
अब मुझे लगता है उससे ज़्यादा जोर के पड़ेगा, उससे ज़्यादा जोर के पड़ेगा।
अच्छा चलिए अब कुछ सियासी मुद्दों पे बात करते हैं। इस बार के चुनाव में क्या फिर से आप सरधना से ही चुनाव मैदान में दिखाई देंगे?
बिल्कुल, फाइनली वो मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ और भारतीय जनता पार्टी जो निर्णय लेगी और मुझे वहीं से लड़ना होगा और मुझे मैं तैयारी तो सरधना पे ही कर रहा हूँ।
मुद्दे क्या हैं? क्योंकि वेस्टर्न यूपी सबकी नज़र इस बार पूर्वांचल से हट के पश्चिमी यूपी पे गड़ गई है। किसानों का आंदोलन है, बहुत सारी दिक्कतें, पोलराइजेशन की बात फिर से कही जा रही है कि ध्रुवीकरण की कोशिश फिर है। आपकी तरफ से कौन से मुद्दे हैं?
नहीं नहीं देखिए, आपने अभी कहा कि किसानों के मुद्दे हैं और मेरे यहाँ मुझे नहीं लगता यहाँ किसानों के कोई मुद्दे हैं और किसान भारतीय जनता पार्टी के साथ है, भारतीय जनता पार्टी से संतुष्ट है। कुछ लोग हो सकता है उनकी,
तो ये आंदोलन जो है या टिकैत, राकेश टिकैत जिसके अगुवा बन के घूम रहे हैं,
अब वो वो राकेश टिकैत जी से पूछिए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मेरे यहाँ कोई और पश्चिम में उसका कुछ बहुत असर है। क्योंकि किसानों की जो ज़रूरी चीज़ें होनी चाहिए, ज़रूरी व्यवस्था होनी चाहिए, ज़रूरी सुविधा होनी चाहिए, वो भारतीय जनता पार्टी सब दे ही रही है, कर ही रही है। गन्ने का अच्छा पेमेंट मिल रहा है, गन्ने का जो पेमेंट कई कई साल नहीं मिलता था, अब हंड्रेड परसेंट पेमेंट किसानों का।
नहीं, लेकिन उसके जो अभी बढ़ोतरी हुई है, एक तो मतलब लोग कह रहे हैं, किसान भी अभी जब हम पंचायत चुनाव में भी आए थे कवरेज के लिए, तब भी लोगों ने कहा था तब तो बढ़ा ही नहीं था। अब लोग कह रहे हैं बहुत देर से बढ़ा है, बहुत कम बढ़ा है। उसमें आपके सांसदों की भी सुर सुनाई देते हैं। वरुण गांधी भी लगातार ट्वीट कर रहे थे और कहते कम से कम चार सौ रुपये तो होना चाहिए, मतलब जो बढ़ा है वो एक तरीके से एक तरीके से नाइंसाफी है, ये कहा जा रहा है।
अब मुझे नहीं पता वरुण गांधी क्यों ऐसा बोलते हैं और वरुण गांधी किस तरीके से बोलते हैं। वरुण गांधी जी ने मुझे लगा नहीं है कभी खेती तो करी है उन्होंने, कभी खेती मुझे नहीं लगता कभी करी है, और वो इस तरीके का अगर बोल रहे हैं तो गलत बोल रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि ठीक है, किसान की आमदनी और बढ़े, ये भारतीय जनता पार्टी की वैसे भी सोच रहती है, गन्ने का रेट और बढ़ना चाहिए, ये हम भी कहते हैं, लेकिन जो बढ़ा है वो भी कम नहीं है। लोग कहते हैं पच्चीस रुपये बढ़े, लेकिन मैं बताता हूँ पैंतीस रुपये बढ़ा है। आपको मैं प्रैक्टिकली बताऊँ, दस, दस रुपया भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार आई तो अट्ठारह में बढ़ाया था, और पच्चीस रुपया अब बढ़ा, पैंतीस बढ़ा। और आप जानिए कि जब समाजवादी पार्टी की सरकार हुआ करती थी तब पंद्रह रुपया पिछहत्तर पैसे तक किराया लगता था गन्ने का। आज हाईएस्ट किराया आठ रुपये पिछहत्तर पैसे है।
कैसे थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे कैलकुलेशन, क्योंकि डीजल तो महंगा है, है ना?
हाँ हाँ, मैं, मैं वही, हाँ, वही बता रहा हूँ ना, वो कम किया है।
हाँ,
वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने के बाद किराया में कम किया है। किराया पहले हाईएस्ट किसान का, जो दूर का किसान था उसका पंद्रह रुपये पिछहत्तर पैसे तक बनता था, आज वो आठ रुपये पिछहत्तर पैसे हो गया। इतना कम किया है, किराया कम किया है भारतीय जनता पार्टी, पार्टी की सरकार जब से आई है। तो सात आठ रुपया जो घटा, कहीं कहीं पाँच रुपया घटा है, कहीं चार घटा है, कहीं नौ घटा है, तो वो भी तो किसान की जेब में जा रहा है।
कमी तो कहीं आई नहीं है। मतलब लोग कह रहे हैं, अभी मैं बात कर रही थी लोगों से, हापुड़ में भी होके आए हैं, हापुड़ का जो रेलवे रोड है वहाँ पे भी नुक्कड़ पे हमने बात की और यहाँ पे भी Meerut में भी कई जगह बात की है। तो लोग कह रहे हैं कि दाम सिर्फ बढ़े हैं, कहीं घटे नहीं है।
तो मैं भी तो कह रहा हूँ गन्ने के दाम बढ़े हैं, कहाँ घटे हैं?
<laughs> गन्ने के तो बढ़े, लेकिन कितने बढ़े वो नहीं है। दिक्कत तो ये है कि उसके अलावा जो उसकी लागत है वो भी तो बढ़ी है ना, वो तो उससे तेजी से बढ़ी है। सिंचाई के लिए पानी की बात करें, जो बिजली की बात करें, किसी भी चीज़ की खाद की बात करें, तो खेती के लिए लोग कह रहे हैं बहुत ज़्यादा दाम बढ़ते जा रहे हैं इन सब चीज़ों के, और जो लागत के बाद जो आती है बारी आउटपुट की कि कुछ मिला उनको आमदनी, तो वो तो कम होती है। धान किसान भी परेशान है।
नहीं, मुझे तो नहीं लगता धान किसान परेशान है, क्योंकि धान की तुलाई पर बराबर हमारी सरकार ने भी आदेश कर दिया कि ट्वेंटी फोर आवर धान तुलेगा, और तुल तुलना भी चाहिए, तुल भी रहा है। तो मुझे नहीं लगता, देखिए अगर किसी को विरोध ही करना है, विरोध के लिए विरोध करना है तो उसका कोई जवाब नहीं है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से आई है किसानों का भला कर रही है। गन्ने का पेमेंट दो दो साल नहीं होता था, आज हंड्रेड परसेंट गन्ने का पेमेंट हो गया। जो दो दो तीन तीन साल का रुका हुआ पेमेंट था वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने के बाद हुआ है। वो पेमेंट कब क्लियर कर दिया है शुगर मिलों ने, और शुगर मिल समय से चलने। पहले क्या होता था कि किसानों का गन्ना खेत में खड़ा रह जाता था और शुगर मिल बंद हो जाते थे। आज लास्ट एक एक गन्ना भी तब तक खेत में बचता है तब तक शुगर मिल चलते हैं। हंड्रेड परसेंट किसान का गन्ना शुगर मिल खरीदते हैं। ये सारी व्यवस्थाएं भी तो देखनी पड़ेंगी ना कि पहले क्या व्यवस्था थी और आज क्या व्यवस्था है।
अच्छा, जब आपका नाम आता है तो मतलब मुझे लगता है कि चर्चा में सबसे ज़्यादा आप आए थे 2013 की घटना से। तब मतलब जितना नाम था उससे ज़्यादा लोग चर्चा में मतलब आप आ गए पूरे देश में। मुझे लगता है कि जब जब यूपी का जिक्र हुआ, उस घटना का जिक्र हुआ, आपका नाम आया, केस भी हुआ। समझ रहे हैं आपके मैं क्या कह रही हूँ, मुजफ्फरनगर दंगे की बात कर रही हूँ, शामली की। शामली की कैराना सीएम योगी का पहुंचना, विरोधी कह रहे हैं कि फिर उसी को कुरेदने पर लगे हैं क्योंकि आपके पास कोई मुद्दे नहीं है, आप फिर से वही हिंदू मुसलमान करवाना चाहते
अच्छा, आप बताइए, क्या ये बुरी बात है कि लॉ एंड ऑर्डर अच्छा हो गया है? लॉ एंड ऑर्डर हमने देखा है ना असेंबली में, लोगों ने ताले डाल दिए थे चौकी पे, पुलिस छोड़ के भाग गई थी चौकी, पुलिस को गोली मार दी जाती थी, पुलिस घरों में नहीं जा सकती थी, पुलिस दबिश देने नहीं जा सकती थी।
हैं। यहाँ तो पुलिस ही उल्टा मार रही है लोगों को, मतलब कई सारे केसेस पे बात करेंगे।
नहीं, अगर अगर पुलिस पे गोली चलेगी तो पुलिस क्या गोली नहीं चलानी चाहिए? अगर
नहीं, यहाँ कौन सा गोरखपुर के बहुत सारे केस है और बहुत सारे केसेस है, आगरा का केस हो गया।
नहीं, अगर अगर ऐसा किसी ने किया है तो उसके खिलाफ कार्रवाई हुई है। हमारे मुख्यमंत्री ने उसके खिलाफ कार्रवाई की है और उन्हें जेल भेजने का काम किया है। अगर किसी ने इस तरीके का क्राइम किया है पुलिस के आदमी ने तो उसके खिलाफ कार्रवाई हुई है और कार्रवाई करके उसे जेल भेजने का काम किया है। लेकिन आप कैराना की अगर बात करेंगे तो पहले की और अब की ज़मीन आसमान का अंतर है। कैराना से व्यापारी पलायन करता था, आज व्यापारी वापिस आ रहा है।
मुस्लिम परिवार भी तो पलायन किए थे मुजफ्फरनगर दंगों के बाद,
मुझे तो नहीं लगा कोई प्लान किया। और मुझे
पूरा गांव खाली है। मैं गई थी पंचायत चुनाव के समय, कवाल भी गई थी, कवाल में एक सिर्फ एक इकलौता मुस्लिम परिवार वापसी किया, बाकी कोई नहीं है। वहाँ सब ऐसे वीरान पड़ा है, वही कालिख, वही सब कुछ, पूरी जख्म वो दिखाई।
नहीं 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 नहीं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से आई है लोगों में भरोसा जमा है और उन्होंने लगा है कि अब हम सुरक्षित हैं। कम से कम समाजवादी पार्टी जो तुगलकी फरमान जारी करती थी,
कोई खास तबका ये कह रहा है या सभी लोग, मतलब ये एक सवाल सबके जहन में।
अगर गुंडों को छोड़ देंगे तो बाकी सब कह रहे हैं।
गुंडे कौन है, ये यही तो एक सबसे बड़ी बात है ना कि गुंडा है कौन आखिर।
अब ये तो गुंडा तो गुंडा है ना, जो भी गुंडा है वो कौन है ये तो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि गुंडा गुंडा होता है और गुंडा ही कह रहा है कि ये सब हो रहा है।
नहीं, थोड़ा कोई समुदाय विशेष की तरफ, क्योंकि ये कहा जाता है जब जब संगीत सोम बोलते हैं तब लोग कहते हैं कि आपका टारगेट कहीं एक समुदाय विशेष की तरफ होता है, आपका टारगेट कहीं कुछ लोगों की तरफ होता है खासतौर पे।
नहीं, मैं मैं बिल्कुल आपको बता रहा हूं कि समाजवादी पार्टी के जो लोग गुंडागर्दी किया करते थे, समाजवादी पार्टी की जो गुंडागर्दी चलती थी, समाजवादी जो एक वर्ग को बढ़ावा दे के गुंडागर्दी कराया करते थे,
घुमा दिया आपने, अखिलेश यादव पे घुमा दिया <laughs> पार्टी, समाजवादी पार्टी।
जो जो
मेरा ये कहना था, सीधे सीधे सवाल कर लेते हैं। कहा जाता है कि संगीत सोम जो है वो एंटी मुस्लिम है और मतलब बहुत ज़्यादा वो नफरत वाले बयान देते हैं जब भी बोलते हैं, तो इसमें कितनी हकीकत है?
मैं एकदम एंटी मुस्लिम नहीं हूं, मैं एकदम एंटी गुंडा हूं। अगर गुंडागर्दी कोई करेगा वो कोई भी हो तो मैं उसको,
लेकिन जो आपके बयान होते हैं उससे फिर तो इक्वल, मतलब ऐसा इक्वेशन ऐसा बनता है कि गुंडा बन इक्वल टू मुस्लिम, ऐसा कुछ।
अगर गुंडागर्दी मुस्लिम करेगा तो मैं क्या करूं, अगर गुंडागर्दी वही करेगा तो मैं क्या करूंगा?
हिंदू नहीं करते गुंडागर्दी,
मुझे नहीं लगता करते हैं।
तो यानी गुंडे सिर्फ मुस्लिम है।
अब ये भी नहीं मैं कह सकता।
हिंदू गुंडागर्दी नहीं करते हैं और गुंडों पे आपका निशाना है, तो हिंदू के बाद बचा मुस्लिम।
मेरा देखिए, आप <laughs> घुमा फिरा के मुझसे क्या कहलवाना चाह रहे हैं ये नहीं पता है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं जो गुंडे हैं, गुंडो,
आप अभी सोम साहब, अभी आपने कहा कि हिंदू गुंडा नहीं है, अगर हिंदू गुंडा नहीं तो बचा कौन?
देखिए हिंदू तो गुंडागर्दी नहीं करता, हिंदू बड़ी शालीनता से रहता है, हिंदू बड़ी शालीनता के साथ काम करता है, अपना व्यापार करता है, अपना काम करता है।
मुस्लिम्स।
नहीं, मुझे मैं अब आप हिंदू पे पूछ रहे हैं तो हिंदू की बात करिए ना। हिंदू गुंडागर्दी नहीं करता है, हिंदू पूजा पाठी होता है, पूजा पाठ करके अपना काम करता है, व्यापार करता है, लोगों की मदद करता है, बहन बेटी की इज्जत करता है, गाय माता का सम्मान करता है, बहन बेटी की सुरक्षा करता है।
तो हिंदू गुंडागर्दी कैसे कर सकता है? वो तो उसके साथ अगर उसे गुंडा कहा जाएगा तो उसके साथ न्याय
नमाजी लोगों का क्या फिर?
नहीं। जो वो अपने धर्म के प्रति वो नमाज पढ़ते हैं तो अच्छी बात है, उसमें क्या बुरी बात है?
नहीं, मतलब फिर वही गुंडा है कौन? मतलब ये एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं कौन से?
आप मुझे बताइए कि मुजफ्फरनगर में गौरव सौरभ की हत्या किसने की, और हत्या की तो क्यों वो छोड़े गए, क्यों दंगा हुआ? आपने अखिलेश यादव से पूछा कभी कि क्यों दंगा हुआ उत्तर प्रदेश में? चार सौ, चार सौ छत्तीस, चार सौ छत्तीस दंगे क्यों हुए? जिस दिन से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है क्यों एक भी दंगा नहीं हुआ? मैं दस साल से यहाँ का विधायक हूँ,
वो तो कहते हैं कि दंगा कराने वाले ही सत्ता में आ गए तब क्यों दंगा, दंगा कराएंगे?
मैं दस साल से यहाँ का विधायक हूँ। अगर मुझे दंगा कराना होता तो सबसे पहले सरधने में कराता ना। समाजवादी पार्टी की सरकार थी तब भी मैं यहाँ से विधायक था, तब क्यों नहीं दंगा हुआ? एक पत्थर भी कभी नहीं फेंका यहाँ। लेकिन जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी और मैं यहाँ विधायक नहीं था तब यहाँ दंगा हुआ। चालीस दिन कर्फ्यू रहे, चालीस चालीस दिन कर्फ्यू रहे हैं।
मुजफ्फरनगर दंगों का जब जब जिक्र होता है आपका नाम जरूर आता है। केस वापसी को लेकर विरोधियों ने बड़ा कहा कि मतलब केस वापस कर लिया, ये योगी सरकार ने अपने मनमर्जी कर ली। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी इस केस का रेफरेंस रखा गया था एक मामले में। ओवैसी जब बात करते हैं तो वो जरूर इसका जिक्र करते हैं, तो ओवैसी के बारे में क्या कहेंगे? उनके जुबान पर जरूर मुजफ्फरनगर दंगा है, किसी भी सभा में, चाहे वो पूर्वांचल में बोलें, चाहे वो पश्चिमी यूपी में बोले, चाहे वो बुंदेलखंड में बोलें, कहीं भी बोलें, और सीधा निशाना आप लोगों पे होता है।
देखिए, ओवैसी तो केवल देश को बांटने की बात करते हैं। वो देश, उनका हर बयान के पीछे दे, देश विरोधी नहीं, उनका हर बयान देश विरोधी होता है।
आरोप तो ये आप पे भी है।
वो देश के विरोध में बोलते हैं, देश विरोधी बयान देते हैं, देश में बंटवारे की बात करते हैं, हिंदू मुस्लिम में बंटवारे की बात करते हैं, जिन्ना को अपना वो प्रेरक मानते हैं, जिन्ना को अपना आदर्श मानते हैं। तो जो आदमी जिन्ना को अपना आदर्श मानेगा तो उसका तो यही हाल होगा जो ओवैसी कह रहे हैं।
क्या हाल है उनका?
जैसे मैंने अभी बताया, वो तो देश को बंटवारे की बात करते हैं, देशद्रोह फैलाने की बात करते हैं। उसमें मैं बता रहा हूँ क्लियर क्लियर आपको।
अच्छा, तो देश का बंटवारा आप पे भी अमूमन विरोधी यही आरोप लगाते हैं। समाजवादी पार्टी को देखिए या ओवैसी को देखिए, वो ये आप पे आरोप लगाते हैं कि राष्ट्रवाद के नाम पर। तो ये राष्ट्रवाद की परिभाषा संगीत सोम के हिसाब से क्या है? क्योंकि ये बहुत बड़ा, जब हम लोगों से पूछते हैं सोशल मीडिया पे देखिए राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद की परिभाषा आपके शब्दों में।
देखिए, राष्ट्रवाद की परिभाषा ये तो नहीं हो सकती कि पाकिस्तान में आ, मैच जीते और हम यहाँ पटाखे पटकाएं, ये तो राष्ट्रवाद की परिभाषा नहीं हो सकती। ये तो राष्ट्रवाद की परिभाषा नहीं हो सकती कि जिन्ना का समर्थक यहाँ रहे और जिन्ना जिंदाबाद के नारे लगाए, ये तो नहीं हो सकता। ये तो नहीं चल सकता कि पाकिस्तान में कोई गतिविधि हो, तालिबान में अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा हो, ढोल यहाँ बजाए, ये तो राष्ट्रवाद नहीं हो सकता साहब।
इसलिए मैं कहता हूं कि जो राष्ट्र विरोधी ताकत है वो ओवैसी जैसे लोग उनके समर्थक हैं। ओवैसी जैसे
अखिलेश का एक बार भी नाम नहीं लिया, शायद आपको जिक्र में नहीं आया हो, दिमाग में नहीं आया होगा। अभी ओवैसी ने कुछ दिन पहले एक कार्यक्रम में जिन्ना का जिक्र किया था, जिन्ना का जिन फिर से निकला, जिस पर योगी जी ने भी हमला किया। लेकिन अखिलेश एक बयान बार बार देते हैं, शायद वो आप एक्सप्लेन कर सके, आपको क्या लगता है ये चिलम वाला बयान बड़ा दिया जा रहा है समाजवादी पार्टी की तरफ से कि धुआं धुआं है सब, मतलब किसकी तरफ ये निशाना है, कौन चिलमबाज है और क्या, मतलब थोड़ा आप एक्सप्लेन कर सकते हैं?
अनमैच्योरिटी है अखिलेश यादव जी की। वो मैच्योरिटी के साथ कोई बात नहीं करते। वो वैक्सीन आती है तो उसे कह देते हैं तो बीजेपी की वैक्सीन है, और चुपचाप जाते हैं पीछे से लगवा लगाते हैं, अपने खुद लगवा लेते हैं, लोगों को गुमराह करने।
अभी नहीं लगी है उनके, उनके पिताजी को लगी है।
नहीं नहीं, तो पिताजी को ही क्यों फिर उन्होंने अगर बीजेपी की वैक्सीन थी तो क्या पिताजी?
नहीं, बाद में उन्होंने कहा वो लगवाएंगे, जब सबको वैक्सीन लग जाएगी तब वो लगवाएंगे।
लेकिन उन्होंने ये क्यों कहा था ये तो बीजेपी की वैक्सीन है? क्या क्या हमारे देश के वैज्ञानिक, हमारे देश के साइंटिस्ट वो वो बीजेपी के हैं क्या?
चलिए वो छोड़िए अब ये चिलम पे,
वो बीजेपी हैं क्या? देश के साइंटिस्टों का अपमान नहीं है क्या ये? देश के साइंटिस्टों का अपमान वो कर रहे हैं।
चलिए वो, वो बात पुरानी हो गई। अभी ये जो चिलम वाली नई बात आ रही है, लोगों के मन में बड़ा जिज्ञासा है कि बार बार ये अखिलेश किसके ऊपर, हालांकि ये सवाल उनसे बनता है, उनसे पूछेंगे, लेकिन आपकी तरफ से भी जानना चाहेंगे ये कौन सा धुआं है, कौन सा चिलम है, ये क्या है?
देखिए, मैं आपको फिर कह रहा हूँ, अखिलेश यादव जी क्या कहते हैं क्या करते हैं उन्हें खुद आइडिया नहीं होता। अब चिलम की बात तो आप उन्हीं से पूछेंगे तो वही जवाब दे पाएंगे ना, उनका जवाब मैं कैसे दे दूंगा।
नहीं, हर सियासत में कई सारी चीज़ों के मायने होते हैं, बहुत सारी सोच
लेकिन उनकी किसी चीज़ का कोई मायने नहीं है, वो कहते रहते हैं कुछ।
आपको लेकिन चोट देने के लिए यहाँ पर जयंत चौधरी के साथ हैं, चंद्रशेखर भी आ गए हैं। अब ये है कि बात उनकी बनती कि नहीं, इन दोनों की तो बात है, डिक्लेयर हो गया है। तो कुछ वेस्टर्न यूपी में चीज़ें बदलें, क्योंकि जो जाट वर्सेस मुस्लिम हुआ था 2013 में वो ख़त्म हो रहा है, ये कहा जा रहा।
देखिए, इससे बड़ा तो गठबंधन नहीं होगा। समाजवादी, बीएसपी, कांग्रेस, लोकदल, अभी दो डेढ़ साल पहले चुनाव हुआ है लोकसभा का, वो सब हम इकट्ठे होकर लड़े हैं।
नहीं, वहाँ तो मोदी फेस थे ना।
तो अब आज भी मोदी योगी दोनों फेस हैं हमारे। आज मोदी जी कहाँ हैं? आज मोदी जी भी फेस हैं, हम मोदी जी फेस हैं हमारे। मोदी जी हमारे नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं।
विधानसभा चुनाव तो थोड़ा डिफरेंट होगा ना, मतलब वो लोकसभा था बिल्कुल
नहीं नहीं, हम पिछला चुनाव भी मोदी जी के चेहरे पर लड़े थे, सत्रह का चुनाव, तब हम सवा तीन सौ सीट लेकर आए थे।
सत्रह का, हाँ वो तो उस समय तो बिल्कुल अलग ही फिजा थी, फिजा थी कि मतलब लोग कह रहे थे कोई ऑप्शन नहीं।
आज आ, आज भी वही फिजा है, आप चिंता मत करिए, साढ़े तीन सौ प्लस के साथ बीजेपी आएगी, पक्का पक्का पक्का।
फिजा साढ़े तीन सौ नोट कर लेते हैं, ठीक है। दूसरी एक बात है कि आपसे रिलेटेड, आपके समर्थक सोच रहे थे कि जब इतनी बड़ी जीत आपको बारह में भी मिली थी, मतलब एज सच बीजेपी का तब बहुत बड़ा कोई था नहीं, है ना, फिफ्टी भी सीट्स नहीं थी, सत्रह में भी आप जीते और तब ये कहा गया कि, और जिस तरह से आपका नाम आया कट्टर हिंदूवादी नेता, बीजेपी के फायर ब्रांड नेता, आपको कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी या तो संगठन में या सरकार में। दोनों तरफ ऐसा हुआ नहीं।
नहीं, आप गलत कह रहे हैं, मुझ पर जिम्मेदारी है पार्टी की। मैं पार्टी का विधायक हूँ, इस चुनाव जहाँ भी होता है मैं जाता हूँ, प्रचार में जाता हूँ, हरियाणा में हो या महाराष्ट्र में हो, जब चुनाव होते हैं मैं जाता हूँ, पार्टी का कार्य करता हूँ, पार्टी के लिए काम करता हूँ।
नहीं, मंत्री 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 बनने का था कि मतलब भाई आपके समर्थक चाहते थे कि मंत्री जी मंत्री जी कहलाएं, विधायक तो ठीक है, विधायक तो आप बहुत टाइम से हैं।
मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता कहलवाना ज़्यादा अच्छा समझता हूँ।
आप ना, आपकी बात हुई ना, समर्थकों के सेंटिमेंट्स की बात
अब समर्थकों की देखिए, मैं फिर कह रहा हूँ, 325 विधायक हैं, क्या सब मंत्री बनेंगे?
नहीं, कुछ तो बनेंगे ना। संगीत सोम जैसे विधायक तो जो नाम में है, जिनका जिनकी चर्चा है उनका तो
मुझे नहीं लगता हर काम नाम के लिए होता है। हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, हम नाम के लिए काम नहीं करते, हम मंत्री के लिए काम नहीं करते, हम किसी और पद के लिए काम नहीं करते, हम देश और समाज के लिए काम करते हैं।
बात घुमा दिया आपने। बस मैं आपके आपके समर्थकों के सेंटिमेंट्स को लेके कर रही थी। और वेस्टर्न यूपी और खासतौर पर Meerut का जब जिक्र आता है, और खासतौर पर ये सवाल इसलिए उठ जाता है कि रिसेंटली जो एक्सपेंशन हुआ योगी कैबिनेट का, उसमें खटीक जी को मौका मिला, तब ये हुआ कि वेस्टर्न यूपी और खासतौर पर Meerut की अगर बात आती है तो संगीत सोम पहला नाम होते हैं। संगीत सोम नहीं दिखाई दिए।
नहीं तो दिनेश खटीक भी तो पार्टी के विधायक हैं। तो
हाँ है, लेकिन जितना मतलब Meerut अगर बोलेंगे तो पहला नाम तो आप ही का आता है ना। जो पार्टी की लाइन है हिंदूवादी, उसी लाइन पे आप चल रहे हैं। अब चाहे वो कोई अच्छा कहे, चाहे उसकी कोई बुराई करे, निंदा करे, आलोचना करे।
अब नहीं, देखिए, समर्थक क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, लेकिन पार्टी का, भारतीय जनता पार्टी लोकतांत्रिक पार्टी है। लोकतंत्र में
चाह क्या है, मतलब कुछ चाहत ऐसी?
हम नहीं, मेरी चाहत है कि मैं भारतीय जनता पार्टी का सच्चा सिपाही हूँ और ज़िंदगी भर रहूँ।
आप घुमा रहे हैं, घुमा रहे हैं। या टारगेट ज़्यादा ऊंचा है, कोई बड़ा हाई टारगेट है कि ठीक है उसको अचीव करने के लिए भी छोटे मोटे अगर सेक्रीफाइस हो रहे हैं, ठीक है चलता है।
नहीं नहीं, मैं बता रहा हूँ ना, मैं, मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता रहने के लिए सब कुछ सेक्रीफाइस कर सकता हूँ, इसमें कौन सी बुराई है?
देखिए तो जब हम एंटर हुए थे, आपके ऊपर आए थे, प्रमोद तिवारी जी के साथ एक तस्वीर थी, थोड़ा उसके बारे में कुछ बताएंगे? मतलब तिवारी जी के साथ आप मतलब अगर ऐसी तस्वीर लगा के फ्रेम करा के रखते हैं तो थोड़ा रोचक हो जाता है।
हाँ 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 नहीं नहीं, वो एक्चुअली जब बारह में हम विधायक बने तो जब शपथ हुई तो शपथ दिलाने वालों में प्रमोद तिवारी जी थे। मेरी शपथ उन्होंने ही कराई थी। वहाँ छः लोग थे शपथ कराने वालों में, तो उनमें से एक प्रमोद तिवारी जी थे, उन्होंने मेरी शपथ कराई थी, वही फ्रेम है।
अच्छा, और इसके सिवाय कुछ और रिश्ता, प्रमोद तिवारी को गुरु मानते हैं या कुछ ऐसा और कुछ?
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा बिल्कुल नहीं है।
तो गुरु कौन है आपका? सियासी गुरु?
नहीं, अब मेरा गुरु भगवान है।
सियासी गुरु कोई नहीं है? कोई कोई तो होगा ना जिसको आप सोचते हैं कि हाँ भाई ये हमारा आइडियल है सियासत में, पॉलिटिक्स।
नहीं, मोदी जी हमारे आइडियल है ना, हमारे आइडियल है।
मोदी जी हैं। अच्छा
और मोदी जी से सीखते हैं हम, मोदी जी के बताए हुए रास्ते पे चलते हैं, काम करते हैं।
अच्छा, योगी जी के बारे में क्या कहेंगे?
योगी जी अरे हमारे नेता हैं और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और हमारे नेता हैं और अच्छे और सफल मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने उत्तर प्रदेश में दिखाया है कि सीएम ये होता है।
उनके ऊपर जातिवादिता के आरोप लगे कि ठाकुर बहुत, ठाकुरवाद बड़ा बोल रहा है, मतलब जो कभी सपा पे लगता था कि भाई यादववाद है, तो यहाँ पर अब ठाकुरवाद है।
मुझे तो नहीं लगता, ये विरोधी तो कुछ
आप भी तो उसी उसी मतलब आ,
मैं मैं मैं, मैं मेरा मानना ऐसा नहीं है। और भारत
आ, आ, आप भी तो उसी जाति से मतलब उसी समुदाय से हैं।
देखिए, हम हमने कहा ना, हम जाति बिरादरी के लिए काम नहीं करते, हम देश के लिए काम करते हैं, समाज के लिए काम करते हैं। और अगर योगी जी पे कोई जाति का कोई इस तरीके का ब्लेम लगा रहा है तो मुझे लगता है कि उसकी मानसिकता ठीक नहीं है। और वो फिर मैं वही कहूँगा कि वही लोग हैं जो देश के बंटवारे की बात करते हैं।
कौन लोग?
अखिलेश जी किसी को भी अपने खेमे में ले आए, उन्होंने मायावती जी को अपने खेमे में ला के देख लिया, कांग्रेस को अपने खेमे में ला के देख लिया, लोकदल को अपने खेमे में ला के देख लिया। कोई पार्टी छोड़ी है क्या? वो कुछ भी कर लें, सैंतालीस पार नहीं कर पाएंगे इस बार।
समाजवादी पार्टी से आपका भी रिश्ता है, कभी आप समाजवादी पार्टी के टिकट पर लोकसभा का चुनाव लड़े थे 2009 में, आई थिंक, सही है ना? है ना? वो क्या किस्सा है? मतलब कहते हैं कि संगीत सोम बीएसपी भी गए, सपा भी गए, बीजेपी भी गए, जहां जहां से गए टिकट नहीं मिला, मिला तो चले आए, नहीं तो फाइनली बीजेपी।
नहीं नहीं नहीं, अब ये कैसे कह सकते हैं? समाज
नहीं, ये ये कहा आप, अच्छा बताइए, आपका बीएसपी से सपा से कनेक्शन नहीं है?
ना, मेरा बीएसपी से कभी कोई कनेक्शन नहीं रहा।
सपा से है।
सपा से मैं कल मैं कह रहा हूं, मैं कल्याण सिंह जी के साथ था, मैं सपा के साथ कभी नहीं था, मैं कल्याण सिंह जी के साथ था और कल्याण सिंह जी ने मुझे चुनाव लड़ाया था।
कहते करियर तो आपने बीएसपी से शुरू
और आपके ध्यान हो तो मुलायम सिंह यादव जी ने मंच से कह दिया था कि मैं संगीत सोम को नहीं जानता, ये तो कल्याण सिंह का आदमी है। उन्होंने मंच से माइक से कहा था।
नहीं, 2009 में जो आपने चुनाव लड़ा था वो समाजवादी पार्टी में थे लेकिन नहीं थे, मतलब ये थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे क्योंकि आप उनके उम्मीदवार तो हैं लेकिन समाजवादी पार्टी में।
लेकिन मैंने समाजवादी पार्टी की कभी सदस्यता नहीं ली। मैं बताया ना, मैं तो मैं उम्मीदवार कल्याण सिंह का था, समाजवादी पार्टी का नहीं, मैं कल्याण सिंह जी का।
तो कल्याण सिंह जब समाजवादी पार्टी के हो गए मुलायम के, तब तो संगीत सोम भी हो गए ना।
मैं मैं, मैं कभी सदस्यता मैंने कभी नहीं ली उन्होंने, और मैं उनसे कभी टिकट भी मांगने नहीं गया। आप पता कर लेना, मैं एक दिन भी उनसे टिकट मांगने नहीं गया कभी।
अच्छा, बीएसपी का क्या कनेक्शन है? करियर तो कहते हैं बीएसपी से शुरू हुआ।
नहीं नहीं, कभी नहीं, कभी बीएसपी में नहीं। अब देखिए, जब पॉलिटिक्स में ही नहीं थे, अब अब कहाँ जा रहे हैं, कहाँ आ रहे हैं। ना बीएसपी की हमने कभी सदस्यता ली, ना बीएसपी में कभी गए, ना बीएसपी से कभी चुनाव लड़े, ना बीएसपी से कोई मतलब। तो कोई ये, ये
कहते टिकट ही नहीं मिला इसलिए संगीत सोम वहां से थोड़ा बिदक गए थे और फिर उधर घूम लिए दूसरी पार्टी में।
अभी तो आप कह रहे थे मंत्री नहीं बने, अभी आप कहते हैं कुछ नहीं बने।
नहीं नहीं, मंत्री नहीं, मंत्री तो यहाँ पे नहीं बने इस सरकार के, इधर ये आपका वर्तमान ही होती
मैं वही कह रहा हूँ, मैं यही कह रहा हूँ ना, कहीं कहीं आप लोग कह देते हैं टिकट नहीं मिला, कहीं कुछ नहीं मिला। आप लोग अपने अपने आइडिया है।
ना, तभी तो आपको मंच दे रहे हैं ना, तभी तो आप एक्सप्लेन कीजिए ना आपके बारे में, संगीत सोम के बारे में जो भी मान लीजिए, मान लीजिए कि आ, मीडिया परसेप्शन है या लोग कह रहे हैं, तो आप क्लियर करिए ना।
अब हाँ, अब
इसलिए तो सवाल है कि भाई आपका करियर कहाँ से शुरू हुआ फिर?
मेरा कैरियर भारतीय जनता पार्टी से शुरू हुआ था और मैं कल्याण सिंह जी ने मुझे भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कराई थी, कलराज मिश्रा जी ने मुझे भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कराई थी और मैं भारतीय जनता पार्टी का जब से पैदा हूँ तब से कार्य करता हूँ। हमने देखिए, हम, हमारी सड़कें देखी, हमने मेडिकल कॉलेज देखे, मेडिकल कॉलेज कितने बनाए हमने, सड़कें कितनी बनाई हमने, कित मैं मैं अभी आपको बता रहा हूँ, हम हम आपको बता रहे हैं, Meerut के मेडिकल में आप चले जाइए, मेडिकल की स्थिति पीछे क्या हुआ करती थी, आज क्या है।
हापुड़ का ट्रॉमा सेंटर तक नहीं शुरू हुआ, Meerut का भी बता।
गांव देहात में सात आठ घंटे बिजली आया करती थी, चार घंटे बिजली आया करती थी, आज गांव में हम अट्ठारह घंटा बिजली दे रहे हैं। सरधना की अगर बात करेंगे तो एशिया की सबसे बड़ी खेल यूनिवर्सिटी बन रही है सरधना में।
एशिया की सबसे बड़ी खेल यूनिवर्सिटी सरधना में बन रही है। आप सड़कें अगर आप आए होंगे तो आपने देखा होगा, लॉ एंड ऑर्डर हमारा इतना परफेक्ट है कि गुंडे आप देख रहे हैं कि यूपी छोड़ के चले गए, नहीं तो सरेंडर कर रहे हैं।
यूपी छोड़ के गुंडे पुलिस वाले ही गुंडे बन गए, ये कहिए, क्योंकि इतने सारे आरोप लग रहे हैं पुलिस पर, एक के बाद एक केस अगर मैं लेके बैठूंगी, चाहे आगरा की बात करूँ, आपके पड़ोसी मतलब वेस्टर्न यूपी के आसपास ही उधर चले जाएंगे, पूर्वांचल में गोरखपुर जो खुद सीएम का क्षेत्र है, इतने केसेस पुलिस के ऊपर है कि लोग अब ये कहने लगे, सोशल मीडिया पे आप देखते होंगे कि तंज कसने लगे कि गुंडे नहीं पुलिस ही वाले गुंडे बन गए।
नहीं, अगर पुलिस गुंडागर्दी करेगी तो जेल जा रही है ना।
निरंकुश हो गया प्रशासन, ये कहा जा रहा, अधिकारी इतने निरंकुश हो गए।
नहीं, आप किसी दो आदमी और तीन आदमी के चक्कर में पूरे प्रशासन को ब्लेम नहीं कर सकते। दो तीन आदमी के चक्कर में पूरे प्रशासन को ब्लेम कैसे कर सकते हैं?
आपके अधिकारी, आपके माफी जगह विधायक और मंत्री कहते हैं कि अधिकारी नहीं सुनते, तो मतलब ये सवाल इसलिए वाजिब है।
बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत कहते हैं। अधिकारी एकदम सुनते हैं, जो सही बात है सबकी सुनते हैं, हर विधायक की सुनते हैं। इनफैक्ट हम, हम अधिकारी विपक्ष की भी सुनते हैं जो सही बात है। ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, यहाँ सबकी सुनी जाती है। और
अच्छा, योगी और मोदी में अगर हम संगीत सोम से पूछे कि उनकी चॉइस क्या है, मतलब ऐसे ही मतलब उनको कौन ज़्यादा पसंद है?
दोनों हमारे नेता हैं, मोदी जी भी हैं।
दोनों तो आपके नेता हैं, लेकिन एक होता है ना कि मतलब मम्मी पापा में भी जब हम लोग फैमिली में होते हैं तो हमको लगता है नहीं मम्मी ज़्यादा अच्छी है, नहीं पापा ज़्यादा अच्छे हैं।
नहीं, मुझे लेकिन मुझे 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 मम्मी की जगह मम्मी अच्छी लगती है और पापा की जगह पापा अच्छा लगता है।
हर बच्चे का एक अपना परसेप्शन है, प्यार तो दोनों से करते हैं, स्टिल मतलब कुछ बातें होती हैं जो ज़्यादा कनेक्शन, अब हम बोलेंगे ना हमारी मम्मी ज़्यादा कनेक्शन है, हमारी मम्मी, तो ऐसे मोदी जी
नहीं, मेरा लेकिन मम्मी से मम्मी की जगह बहुत कनेक्शन है, पापा से पापा की जगह बहुत कनेक्शन है। तो हमारे
और बाकी बाकी चाचा लोगों का क्या है, मतलब केशव प्रसाद मौर्य जो मतलब बड़ी खबरें उनको लेके भी थी, है ना, तो उनको लेके क्या है?
नहीं, केशव जी मेरे मित्र हैं, बहुत अच्छे मित्र हैं, मेरे पुराने मित्र हैं और हम 2012 में दोनों साथ ही विधायक बने थे, तो केशव जी मेरे मित्र हैं, इसमें क्या बुरा।
चलिए, चलो आपने बहुत डिप्लोमेटिक जवाब दिया। एनीवे, पचास हज़ार का दावा किया आपने कि पचास हज़ार से ज़्यादा इस सीट पर जीतेंगे और साढ़े तीन सौ से ज़्यादा पूरे यूपी में ओवरऑल सीट्स आएंगी। याद रखिएगा, UP Tak से मैं आऊँगी ज़रूर और देखेंगे कि भाई संगीत सोम के दावों में कितनी हकीकत है। लेकिन एक बड़ी बात जो उन्होंने कही है, गुंडे हिंदू नहीं होते, तो फिर सवाल यही आता है कि गुंडे हैं कौन, और ये थोड़ी सी कड़वाहट आखिर किस बात की है, क्यों है? और ये कड़वाहट जो है जब चुनाव होंगे तो क्या वो पूरी तरीके से मिटेगी? जो एक इमेज बनी हुई है संगीत सोम की, क्या वो उसी इमेज पर स्टिक रहेंगे या थोड़ी सी बदलेगी? तो ये कई सारे सवाल हैं, इंतजार करिए। सरधना से अगर ये फिर से चुनाव मैदान में होते तो फिर से इनसे बात होगी, लेकिन जैसा हमने कहा कि खालिस खबर एकदम रॉ आप तक पहुंचाएंगे, कोई एडिटिंग नहीं, उसमें कोई लाग लपेट नहीं, सीधा सवाल सीधा जवाब, चाहे वो जनता का हो चाहे नेताओं का हो विधायकों का हो। UP Tak देखते रहिए, UP Tak डॉट इन पर तमाम खबरों को विस्तार से पढ़ते रहिए।